Hello friends, welcome to our channel study to swag. जैसा कि आप जानते हैं कि इस चैनल पे आपको करंट इवेंट से जुड़े मुद्दों पर डिटेल एनालिसिस देखने को मिलती है और साथ ही साथ उन टॉपिक्स के बैकग्राउंड को भी अच्छे से एक्सप्लेन किया जाता है ताकि आप बेहतर ढंग से उन सभी मुद्दों को समझ सकें। तो इसी श्रृंखला में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक नया टॉपिक और आज के इस टॉपिक में हम बात करेंगे Zimbabwe द्वारा अपने देश में लाए जाने वाले नए गोल्ड बैक डिजिटल Currency के बारे में। तो इस टॉपिक में हम मेजरली किन किन बिंदुओं पर बात करने वाले हैं, आइए ज़रा उनको एक नज़र देख लेते हैं। नंबर वन, सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कि Zimbabwe को यह डिजिटल Currency लाने की ज़रूरत क्यों पड़ी और इस Currency के फीचर्स क्या-क्या हैं। नंबर टू, दूसरे नंबर पर हम बात करेंगे कि Zimbabwe में उसकी पहले वाली Currency का प्राइस इतना कैसे गिर गया, तो उसके कारणों पर भी हम इसमें चर्चा करने वाले हैं नंबर टू में। नंबर थ्री, और तीसरे और अंतिम बिंदु में हम बात करने करेंगे और समझने का प्रयास करेंगे कि जब किसी देश की मुद्रा डॉलर के कंपैरिजन में बहुत नीचे गिर जाती है तो उसे वापस कैसे रिबूस्ट या उसे वापस कैसे रिवैल्यूएट किया जाता है। तो आइए हम बढ़ते हैं अपने पहले बिंदु की ओर और जानने की कोशिश करते हैं कि क्यों Zimbabwe ने अपने देश में नई Currency को इंट्रोड्यूस करने की योजना बनाई है। आपको बता दें कि Zimbabwe दक्षिण अफ्रीका का एक लैंडलॉक कंट्री है जिसकी कैपिटल हरारे है। यह ज़िम्बेजी और लिम्पोपो नदियों के बीच बसा एक छोटा सा देश है। इसकी आबादी लगभग डेढ़ करोड़ है। इस देश में जिम्बाब्वियन डॉलर नामक मुद्रा चलती है जिसे शॉर्ट फॉर्म में जिम डॉलर भी कहा जाता है। हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ Zimbabwe ने अपनी नई डिजिटल Currency को लाने का प्लान बनाया है। बात दरअसल यह है कि वर्तमान समय में Zimbabwe की जो Currency है वह यूएस डॉलर के कंपैरिजन में बहुत ही नीचे गिर गई है और अभी के समय में यूएस का एक डॉलर Zimbabwe के 322 डॉलर के बराबर पहुंच गया है, जो कि अन्य देशों के मुकाबले बहुत ही ख़राब दशा में अभी है। तो साथ ही साथ इस देश की महंगाई दर भी आसमान छू रही है। अभी मार्च की बात की जाए तो फूड इन्फ्लेशन लगभग 128% तक पहुंच चुकी है, यानी एक डॉलर की वस्तु 28 डॉलर में बिक रही है। अर्थात कुल मिलाकर वहां की जनता मामूली खाने की चीज़ों के लिए भी तरस रही है। इस समस्या को दूर करने के लिए आरबीजेड यानी रिजर्व बैंक ऑफ Zimbabwe ने gold back digital currency introduce करने का निर्देश दिया है। यह एक डिजिटल Currency है जो कि Zimbabwe के रिजर्व बैंक के पास मौजूद गोल्ड द्वारा समर्थित होगा। इस डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक मनी के कॉन्सेप्ट में सरकार सभी जिम्बाब्वियन नागरिकों से इन डिजिटल कॉइन्स के बदले सारे नोट्स को ले लगी ताकि मार्केट से पूरा हार्ड मनी निकल जाए और जिम Currency के फ्लक्चुएशन को लगाम लगाया जा सके।
अब हम चलते हैं फ्लैशबैक में और जानने की कोशिश करते हैं कि Zimbabwe की Currency इतनी डिवॉल्यूट कैसे हो गई। Zimbabwe की Currency डिवॉल्यूशन का इतिहास। 18 अप्रैल 1980 को Zimbabwe ने अपनी स्वतंत्रता प्राप्त की। उस समय जिम Currency की वैल्यू डॉलर से भी ज़्यादा थी और Zimbabwe ने कुछ सालों तक अपनी ग्रोथ अच्छी तरह से बरकरार रखी और अपनी Currency की बुलंदियों को भी बरकरार रखा। लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे से 2008 के बीच उस समय के तत्कालीन प्राइम प्रेसिडेंट रॉबर्ट मुगाबे ने कुछ ऐसे कदम उठाए जिनसे Zimbabwe की इकोनॉमी में पूरी तरह तबाह करने का रास्ता तैयार कर दिया। पहली गलती उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद किए गए लैंड रिफॉर्म्स थे। उन्नीस सौ इक्यानवे के शुरुआत में रॉबर्ट मुगाबे की गवर्नमेंट ने वाइट लोगों से ज़मीन लेकर वहाँ के ब्लैक लोगों को देना चालू किया। इसके कारण दो हानियाँ हुई। पहला, जिन ब्लैक लोगों को ज़मीन दिए गए थे उनको खेती बाड़ी का उतना नॉलेज नहीं था, कारणवश फूड प्रोडक्शन में भारी गिरावट आई। साथ ही टोबैको जो कि वहाँ की स्थानीय और बहुत ही महत्वपूर्ण फसल है और वहाँ के मेजर इकोनॉमी का वही सोर्स है, उसके प्रोडक्शन में भी साफ डिक्लाइन देखने को मिला। दूसरे नंबर पर जब रॉबर्ट मुगाबे ने वहाँ के लैंड रिफॉर्म्स को किया और ज़मीनों को ब्लैक लोगों को दिया तो अधिकतर ज़मीन को उसने अपने जाने पहचाने रिश्तेदारों में बांट दिया और इससे भ्रष्टाचार इतनी व्याप्त हो गई कि सरकार से लोगों का भरोसा भी उठने लगा। दूसरी गलती थी Zimbabwe का कोंगो वॉर में शामिल होना। आप ज़रा सोचिए, जब आपकी आर्थिक स्थिति कमज़ोर हो, एम्प्लॉयमेंट रेट लगभग अस्सी परसेंट से भी ज़्यादा चली गई हो और लोग भुखमरी से भुखमरी की हालत में हो और आप जाएँ युद्ध करने, तो आपको जो भी आपकी जो भी जमा पूंजी होगी वो भी ख़त्म हो जाएगी। और ऐसा ही हुआ Zimbabwe के साथ। जैसे ही Zimbabwe में इस युद्ध में अपने पैर डाले, वैसे ही इंटरनेशनल कम्युनिटी ने Zimbabwe पर ढेरों सैंक्शंस लगा दिया और साथ ही Zimbabwe के रिजर्व जो मनी था वो उसका बड़ा भाग भी इस युद्ध में झोंक दिया गया था। इससे Zimbabwe की हालत बद से बदतर होती चली गई। लोगों को लोन्स लेने लोन मिलने बंद हो गए, पैसों की कमी से कैपिटल डेवलपमेंट लगभग रुक सा गया था। तीसरी और सबसे बड़ी गलती थी Zimbabwe गवर्नमेंट द्वारा Zimbabwe मॉनेटरी पॉलिसी को लाना। इससे कोंगो वॉर में शामिल सैनिक अधिकारियों एवं अन्य गवर्नमेंट ऑफिशियल को ज़्यादा सैलरी देने के लिए सरकार ने ज़रूरत से ज़्यादा नोट छापने का आदेश दे दिया। इससे क्वांटिटी थ्योरी ऑफ मनी जो मार्केट में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाता है उस वो भी लागू नहीं रह सका। तो धीरे धीरे वस्तुओं के प्राइस बढ़ने लगे। चलिए एक एग्जांपल के तौर पर समझने का प्रयास करते हैं।
मान लीजिए कि एक वस्तु का प्राइस पहले एक सौ डॉलर था और 50 लोगों के पास एक सौ डॉलर देकर उस सामान को खरीदने की हैसियत थी, पर जैसे ही मार्केट में पैसा आया, जो सरकार ने ज़्यादा से ज़्यादा नोट छापने के लिए आदेश दे दिया था, तो मार्केट में पैसा तो ऑटोमेटिक आना तय था। तो जैसे ही लोगों के पास पैसे आने शुरू हुए, वस्तुओं को खरीदने लायक उनका जो समर्थता थी वो भी बढ़ने लगी और इससे मार्केट में डिमांड बढ़ा और जैसे ही डिमांड बढ़ती है वस्तुओं के दामों में भी वृद्धि हो जाती है, जिसके कारण Currency की वैल्यू डिवैल्यूएट होना शुरू हो जाती है। इसी कारणवश Zimbabwe ने भी वस्तुओं के दाम इतनी तेज़ी से बढ़े कि यह आंकड़ा 2008 में 79.6 बिलियन जो रेट है उसको भी छू गई, यानी एनुअली उसका जो प्राइस है, वस्तुओं के प्राइस में जो वृद्धि दर देखा गया वो 79.6 बिलियन परसेंट देखा गया। उस समय हर घंटे Zimbabwe में चीज़ों के दाम दुगने हो रहे थे। हालत इस कदर ख़राब हो चुकी थी कि Zimbabwe की एक ट्रिलियन जिम डॉलर भी यूएस के एक डॉलर की वैल्यू के कम हो चुके थे। अब चलिए हम तीसरे और अंतिम बिंदु के तौर पर यह जान लेते हैं कि जब किसी देश की Currency की वैल्यू बहुत गिर जाती है तो उसे वापस कैसे स्ट्रॉन्ग किया जाता है। यदि हाइपर इन्फ्लेशन के बाद मुद्रा की गिरी हुई वैल्यू को फिर से उठाना है तो सबसे पहले हमको हाइपर इन्फ्लेशन को ख़त्म करना पड़ेगा, क्योंकि जैसे ही वस्तुओं के प्राइस में गिरावट आएगी Currency की वैल्यू ऑटोमेटिक रूप से बढ़ने लगेगी। हाइपर इन्फ्लेशन को दूर करने के तीन तरीके हैं। पहला तरीका है न्यू Currency को इंट्रोड्यूस करना। Zimbabwe ने भी 2018 तक अमेरिकी डॉलर को अपने देश में इंट्रोड्यूस किया था, क्योंकि जब उन्नीस सौ इक्यानवे में उसकी हालत ख़राब हो चुकी थी तो सरकार ने अपने डॉलर, अपने Currency जिम डॉलर को समाप्त करके वहाँ पर यूएस डॉलर इंट्रोड्यूस कर दिया था। इससे हालत थोड़े से अच्छे बने रहे, लेकिन जैसे ही उन्होंने 2018 के बाद अमेरिकी डॉलर को के स्थान पर अपने नए मुद्रा को इंट्रोड्यूस करने का ऐलान किया तो फिर से हालात Zimbabwe में बिगड़ने लगे और उसकी Currency फिर धीरे-धीरे डाउनफॉल में जाने लगी। दूसरे नंबर पर हम देख सकते हैं कि मुद्रा को किसी ठोस वस्तु के साथ जोड़ना दूसरा तरीका है यह। अभी Zimbabwe इसी तरीके को अपना रहा है और अभी जो डिजिटल बैक्ड Currency है जिसको गोल्ड बग भी कहा जाता है, Zimbabwe ने जो इसको इंट्रोड्यूस किया है वह इसी कॉन्सेप्ट पर आधारित है। और।